हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। दोस्तों आरआरबी की तरफ से जितने भी एग्ज़ाम जैसे ALP, group D, RRB JE, NTPC, जितने भी एग्ज़ाम 2017 से लेकर 2019 तक जितने भी एग्ज़ाम कराए गए हैं, उनमें जो Gs, जीके और जनरल अवेयरनेस के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। दोस्तों आपको हम ये भी बता दें कि एनटीपीसी जो 2017 में एग्ज़ाम हुआ था उसके सभी क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। यदि उसका वीडियो अभी तक आप नहीं देखे हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर इस वीडियो को आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों ये ALP CBT one exam जो 2018 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि सर्च लाइट का परावर्तक कौन सा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अवतल दर्पण। सर्च लाइट का जो परावर्तक होता है अवतल दर्पण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्लोरीन होगा। पानी को जो ब्लीचिंग पाउडर मिलाया जाता है तो क्लोरीन गैस बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रतिक्रिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर इलेक्ट्रोलिसिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस धातु का नाम बताइए जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो राइट आंसर होगा आपका सोडियम। सोडियम को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा एक सेप्रोट्रोफ है? तो इसका राइट आंसर कुकुरमुत्ता होगा। कुकुरमुत्ता एक सेप्रोट्रोफ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो संवेग का जो फार्मूला होता है P equal to M भी होता है। तो ये द्रव्यमान और वेग का गुणनफल होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमोनिया सल्फेट के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा पंद्रह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्टेस वर्गीकरण के न्यूलैंड लॉ में कौन सा अंतिम तत्व है? इस प्रश्न का राइट आंसर थोरियम होगा। तो ऑक्टेस जो वर्गीकरण का न्यूलैंड का लॉ है उसमें जो अंतिम तत्व है वह थोरियम है। थोरियम को संकेत में टी एच होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोध की एसआई इकाई ओम है।
वी अपान आर जो कांस्टेंट होता है ये आर के बराबर होता है, यही ओम का नियम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, आपका A L P C B T two exam 2018 के जो सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन आप कंप्लीट करते हैं। तो आपका क्वेश्चन है, यदि आप एक दर्पण में देखते हैं और पाते हैं कि छवि आपसे छोटा है तो दर्पण का प्रकार होगा, तो इसका राइट आंसर उत्तल दर्पण होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का है, इसका राइट आंसर होगा ऑक्सीजन। तो खाद्य जो पदार्थ होते हैं जो उसमें दुर्गंध आता है उसका मुख्य कारण वसा और तेलों का ऑक्सीकरण है। चलिए next question, next question, thyroxine के संश्लेषण के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? इस प्रश्न का राइट आंसर आयोडीन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किस कारण बढ़ता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लेटरल मेरिस्टेम। तो एक पौधे के जो तने या जड़ का घेरा है लेटरल मेरिस्टेम के कारण बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी गैस बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती है? इस प्रश्न का right answer CO carbon monoxide. Carbon monoxide जो है बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लोरीन गैस का उपयोग निम्न में से किसके निर्माण में किया जाता है? तो इस प्रश्न का right answer bleaching powder. Chlorine जो गैस है इसका मुख्य उपयोग जो होता है ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि क्रिप्टॉन के परमाणु संख्या 36 है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। तो इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास जो होगा दो आठ अट्ठारह आठ होते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं सभी जो 2018 में एलपी का एग्जाम हुआ है उसमें सभी प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? ये थर्ड शिफ्ट में 2018 के थर्ड शिफ्ट में सभी पूछे गए क्वेश्चन है कि स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रसवेदी अभिग्राहक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट जी के मूल्य की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आइजैक न्यूटन। न्यूटन ने सर्व सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण जो कांस्टेंट जी है इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रक्रिया में लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जाता है? तो उस प्रक्रिया का नाम है गैल्वेनाइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास क्या होता है? तो ऊपर जो उठाए गए हथौड़ा है उसमें स्थितिज ऊर्जा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब हम आवधिक तालिका के समूहों में नीचे जाते हैं तो क्या होता है? जब जो आवर्त तालिका होता है होती है उसमें जब ऊपर से नीचे जाते हैं तो शेल की संख्या बढ़ जाती है। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, दांतों के सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से कम होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर पाँच दशमलव पाँच होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एक एल्कोहल का क्वथनांक अठहत्तर सेंटीग्रेड है तो केल्विन पैमाना पर तापमान कितना होगा? इस प्रश्न का राइट आंसर तीन सौ इक्यावन केल्विन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने बाएं हाथ में पेन को पकड़कर एक व्यक्ति अपना प्रतिबिंब शीशे में देखता है तो पेन दाएं हाथ में दिखता है, इसका कारण है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर पार्श्व व्युत्क्रमण। पार्श्व जो व्युत्क्रमण है उसके कारण एक व्यक्ति जब अपने हाथ में पेन लेकर देखता है तो बाएं हाथ का पेन दाएं हाथ में दिखाई देता है। ये पार्श्व व्युत्क्रमण नियम के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ये दस आठ दो हज़ार अट्ठारह को फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन को हम कंप्लीट करते हैं। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न हैं आपके Group d के एग्ज़ाम के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद, बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। इन सभी क्वेश्चनों को आप कंप्लीट कीजिएगा। आपका क्वेश्चन है कि जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह किस दिशा में मुड़ती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इसको समझा देते हैं। जब प्रकाश की किरण, मान लीजिए कि सघन माध्यम है, सघन माध्यम से जब प्रकाश की किरण, जैसे ये अभिलंब है, सघन माध्यम से जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। और इसके साथ आप याद रखिएगा जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से, जैसे ये विरल माध्यम है तो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो ओजोन के जो एक अणु होता है उसमें तीन परमाणु होते हैं। ओजोन का जो सूत्र होता है ओ थ्री होता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी संकुचित स्लिंग को छोड़ा जाता है तो स्थिति ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर गतिज ऊर्जा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा प्लाज्मोडियम।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए निम्न में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नाइट्रोजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा निम्न में से किसका रूप नहीं होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा एक परजीवी के रूप में पौधे से पोषण प्राप्त करता है? तो कौन सा एक परजीवी जो होता है पौधों से पोषण प्राप्त करता है? इसके, इसका राइट आंसर देखते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कसक्यूटा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कौन फूल के केंद्र में मौजूद होता है? फूल के केंद्र में जो मौजूद होता है उसे अंडप बोलते हैं या कार्पेल कहते हैं इंग्लिश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्यवस्थित वस्तुओं को, सॉरी दोस्तों, व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान रहने के लिए प्रवृत्त करता है क्या कहलाता है? इसे जड़त्व का नियम कहते हैं। जब कोई जड़त्व का नियम यह होता है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा कि जड़त्व का नियम यह होता है कि जब कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है, स्थिर अवस्था में रहने की कोशिश करता है, जब वो गति में अवस्था में है तो गति अवस्था में रहता है, जिसे जड़त्व का नियम कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोपेन का आणविक सूत्र है, तो प्रोपेन का जो आणविक सूत्र होता है सी थ्री एच एट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हीलियम को छोड़कर सभी नोबल गैसों के बाहरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आठ। ये सभी जितने भी प्रश्न हैं एएलपी के एग्जाम में पूछे गए हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फूलों वाले किस पौधे में पत्तियों की मार्जिन के दर्रे में कलियां पैदा होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ब्रायोफाइलम। नेक्स्ट क्वेश्चन कि रासायनिक गुणों में से मेंडलीफ ने कौन सी तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिक पर ध्यान केंद्रित किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो मेंडलीफ ने जब तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिक पर सबसे ज़्यादा ध्यान हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पर दिया था। चलिए सेकेंड शिफ्ट में जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उस प्रश्न को कंप्लीट करते हैं। गति का पहला जो समीकरण किसके बीच संबंध दर्शाता है? गति का जो पहला समीकरण है वह वेग और समय के बीच संबंध दिखाता है। गति का जो पहला समीकरण है we equal to होता है you plus A T होता है, इसको आप याद रखिएगा कि गति का ये पहला समीकरण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अपने जीन का आधा हिस्सा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा जीव पुनर्जन्म और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइड्रा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि गोलाकार दर्पण की प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को क्या कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पोल अर्थात ध्रुव। तो गोलाकार दर्पण के प्रतिबिंब सतह के केंद्र जो होता है उसे पोल या ध्रुव कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा वृषण। पुरुष में जो प्राथमिक यौन अंग होता है उसे वृषण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? निर्वात में जो प्रकाश का वेग होता है तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अग्र मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। जब मैग्नीशियम रिबन जो होता है हवा में जलाया जाता है तो उसमें से मैग्नीशियम ऑक्साइड उत्पन्न होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन द्वारा गणित की शाखाओं में से किसका आविष्कार किया था? इस प्रश्न इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गणना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मिश्र धातु किसका एक उदाहरण है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ठोस विलयन। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह का वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और जहां तक हो सके अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.